दोस्तों, मूवी स्टार्ट होने से पहले अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाना। इस मूवी की शुरुआत में हम कुछ घुड़सवारों को देखते हैं। इनमें से एक घुड़सवार जाके एक लेडी से कहता है कि वो ये मैच जीत गया। इस लेडी का नाम कोनी होता है, जबकि इस शख्स का नाम क्लिफर्ड है। एक पार्टी में क्लिफर्ड कोनी के साथ डांस कर रहा होता है। इस पार्टी की बाकी लेडी कोनी की ब्यूटी को देखती है और वो उसकी तारीफ़ भी करती है। इतने ही में यहाँ पे खबर आती है कि जर्मनी और इंग्लैंड के बीच युद्ध छिड़ गया है, जिसमें ना चाहते हुए भी क्लिफर्ड उस लड़ाई में शामिल होता है और इस लड़ाई में क्लिफर्ड बुरी तरह से घायल हो जाता है और अब उसे हमेशा के लिए व्हील चेयर पे ही रहना होगा। और अब उसे कुछ हो भी नहीं पाता है, जिसके कारण कोनी अपना डिजायर पूरा नहीं कर पाती। क्लिफर्ड उसे कहता है कि वो अच्छा हस्बैंड नहीं बन पाया। वो कहता है कि अगर कोनी चाहे तो वो किसी और से रिश्ते बना सकता है और इसे उसे कोई ऐतराज नहीं होगा। वो कहता है कि कोनी को किसी और के रिश्ते से बच्चे भी पैदा होता है तो वो उसे अपना नाम देगा और उसे उत्तराधिकारी घोषित करेगा। एक दिन कोनी गेम कीपर ओलिवर से मिलती है और वो उसे नहाते हुए देख लेती है। उसके अंगों को देख के कोनी के अंदर की काम वासना जागृत हो जाती है और वो घर वापस आ जाती है और रात को वो ओलिवर को याद करती है। अगले दिन कोनी ओलिवर के घर पे उसे मिलने आती है और यहाँ पे वो चिकन्स को देखती है। वो ओलिवर से उसके घर की एक नई चाबी मांगती है ताकि वो बिना परेशानी के यहाँ पे आ जा सके। कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि ओलिवर ने उसे वो चाबी दे दी है। इसके बाद कोनी वापस ओलिवर के यहाँ आती है। ओलिवर उसे एक नई चिकन दिखाता है जहाँ पे एक चिकन अंडे से निकल रही होती है और उसकी कंडीशन देख के कोनी काफ़ी इमोशनल हो जाती है। यहाँ पे ओलिवर उसे कहता है कि ये सब नॉर्मल है। यहाँ पे ये दोनों फिजिकली काफ़ी करीब आते हैं और एक दूसरे को स्पर्श करते हैं और अब यहाँ से इन दोनों का अफेयर शुरू हो चुका है। अब अक्सर ये दोनों जंगल में मिला करते हैं और साथ में इंटीमेट होते हैं, जिसके चलते अब कोनी भी खुश रहने लगी है। यहाँ पे कोनी के बिहेवियर में बदलाव देख के क्लिफर्ड सब कुछ समझ जाता है। इसके बाद कोनी और ओलिवर का अफेयर अब प्यार में बदल चुका है। कोनी उसे कहती है कि वो एक बच्चे को जन्म देना चाहती है। ओलिवर उससे कहता है कि हम दोनों में क्लास डिफरेंस बहुत ही ज़्यादा है और ऐसे में अगर इन दोनों का बच्चा होता है तो इन दोनों के बीच प्रॉब्लम काफ़ी बढ़ सकती है। और वो ये भी कहता है कि उसे डर है कि क्लिफर्ड को इसके बारे में कुछ पता न चल जाए और अगर ऐसा हुआ तो क्लिफर्ड ओलिवर को मार देगा। एक बार कोनी ओलिवर के साथ उसके घर में रात बिताने का फैसला लेती है। रात के समय कोनी ओलिवर के घर पे जाती है और यहाँ पे ये दोनों इंटीमेट होते हैं, जबकि रात को क्लिफर्ड अपने बेड से जैसे तैसे सीढ़ियों पे चढ़ के कोनी के रूम में जाता है, जहाँ पे वो देखता है कि कोनी बेड पे नहीं है। इसके बाद सुबह जब कोनी लौटती है तो वो क्लिफर्ड को सीढ़ियों पे पाती है। जब क्लिफर्ड कोनी से इन सब बारे में पूछता है, कोनी कहती है कि तुम्ही ने तो कहा था कि मैं किसी और से रिश्ता बना सकती हूँ। क्लिफर्ड कहता है कि कम से कम उसे क्लास डिफरेंस का ख्याल आया होता। वो कहता है कि इस रिश्ते से जो बच्चा आएगा वो उसे अपना उत्तराधिकारी घोषित नहीं करेगा। इसके बाद वो कोनी को वेनिस भेज देता है और ओलिवर को फायर कर देता है। वेनिस में कोनी अपने सिस्टर की यहाँ ये जान पाती है, वो अब प्रेग्नेंट हो चुकी है। इसके बाद वो क्लिफर्ड के पास जाने के लिए अपने सिस्टर से डिस्कशन करती है, लेकिन उसकी सिस्टर इस बात के लिए इनकार करती है। लेकिन कोनी फिर भी अपने मन से क्लिफर्ड के पास आ जाती है और यहाँ पे पहुंच के वो ओलिवर के बारे में पूछती है। क्लिफर्ड उसे कहता है कि ओलिवर ने खुद ही अपना काम छोड़ दिया है। हालांकि कोनी को इसके बातों पे भरोसा नहीं होता है और वो उसे खुद ही ढूंढने के लिए निकल जाती है और फाइनली उसे ओलिवर मिल ही जाता है। कोनी ओलिवर से कहती है कि वो अपने बच्चे को जन्म देने जा रही है। ओलिवर उससे कहता है कि उन दोनों के बीच में क्लास का बहुत ही बड़ा गैप है और वो उसे क्लिफर्ड के पास जाने को बोलता है। कोनी उससे कहती है कि ओलिवर के पास जो खेत है वो उसमें खेती करके अपने खर्चे निकाल सकती है। कोनी की इस बात को ओलिवर एक्सेप्ट कर लेता है और इससे ये दोनों कन्विंस हो जाते हैं। साथ ही ये दोनों वहां से निकल जाते हैं। साथ ही इस मूवी की यहीं पे समाप्ति हो जाती है। उम्मीद है कि ये मूवी आपको पसंद आई होगी। तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले नए मूवी के साथ। Thanks for watching.